अब देखिए त्योहारों का सीजन शुरू होने को है। आप सामने देख रहे हैं ये कोई पकौड़े नहीं है, gulab jamun है। अब gulab jamun का नाम सुनते ही लोग सोचने लगते हैं यार क्या बनाओ, अच्छे तो बनते नहीं है, पिचक जाते हैं, टूट जाते हैं, फट जाते हैं, अब ये हो जाता है पलामा ढिकामा बहुत कुछ। और ये जो सामने आप gulab jamun देख रहे हैं ना, ये milk powder, सिर्फ milk powder से बने हैं। चार कप milk powder से लगभग चार से पाँच किलो gulab jamun बने हैं और सामने आप देख सकते हैं ना पचके ना फटे हैं। मैं ऐसा कुछ आप लोगों को बीच-बीच में ट्रिक्स और टिप्स दूंगा कि ये वीडियो देखने के बाद आप घर में ही gulab jamun बनाएंगे और घर का ही gulab jamun आपको पसंद आएगा। ये इतनी टेस्टी बनती है। सारी चीज़ें बताऊंगा, gulab jamun पिचक क्यों जाते हैं, उनके ऊपर दरार क्यों आ जाती है और उनका सोल्यूशन भी बताऊंगा। बस शर्ते आपको वीडियो है बिल्कुल भी स्किप नहीं करना होगा। और मतलब अगर आपने स्किप नहीं किया ना, आप देख लीजिए अंदर तक, ये देख रहे हैं आप, अंदर तक इसके रस गया हुआ है और पिचका भी नहीं है। तो वीडियो शुरू करते हैं, ठीक है। अब सबसे पहले आपको एक कढ़ाई ले लेनी है। अभी जो गैस है वो बंद है, गैस ऑन मैंने नहीं किया। सभी चीज़ें एकदम बारीकी से बताऊंगा कि कोई गड़बड़ ना हो, ठीक है। ये घर की कोई भी है, मैंने एक कटोरी ले ली है, ठीक है। और ये नेस्ले का milk powder है, ये भी मैं आपको दिखा देता हूँ क्योंकि आपका सवाल रहेगा कि आपने milk powder कौन सा यूज़ किया है। तो नेस्ले का milk powder है, चार कटोरी भर के, कोई भी एक कटोरी, चार कटोरी भर के एक मेजरमेंट एक कटोरी से ले लीजिएगा। और चार कटोरी मैंने इसमें ये milk powder डाल दिया है। गैस अभी बंद है, याद रखिएगा। और उसी कटोरी से तीन कटोरी मैंने दूध, नॉर्मल बॉईल किया हुआ ठंडा दूध मैंने इसमें डाल दिया है। एक बड़ा चम्मच भर के मैंने घी ऐड की है और पहले आपको इसे अच्छी तरह मिलाना है, बहुत अच्छी तरह मिलाना है, इनमें लम्स ख़त्म हो जाने चाहिए, ये एक पेस्ट जैसा बन जाना चाहिए आपके सामने है। अब आपको गैस ऑन कर देना है, पर गैस का फ्लेम लो रखना है। धीरे धीरे इसकी ना मतलब, अ, थोड़ी गीली टाइप की होने लगेगी, ठीक है। अब ये बॉयल होना है, गैस का फ्लेम लो, चलाना है कंटिन्यू, हाथ बिल्कुल नहीं रोकना। देखिए अगर आप बोलेंगे कि हमारे gulab jamun बने नहीं, तो जो मैं बोलता हूँ वो आप करिएगा। कंटिन्यू चलाते हुए करछी को आपको पकाना है, फ्लेम लो रखना है, हाथ बिल्कुल भी नहीं रुकना चाहिए। अगर आप थक जाते हैं तो अपनी वाइफ को दे दीजिए, अगर आपकी बहन है उनको दे दीजिए, भाई को दे दीजिए, बट कंटिन्यू चलाना है। अब आप इसकी थिकनेस देख सकते हैं, लगभग छः से सात मिनट, इससे ज़्यादा नहीं लगेगा और कुछ ऐसी हलवा जैसी थिकनेस हो जाएगी। अब आपको गैस बंद कर देना है, सिंपल प्रोसेस। अब आते हैं चाशनी पे, ठीक है।
अब चाशनी के लिए मैंने जितना हम लोगों ने मिल्क पाउडर लिया है ना, उसका उतना ही आपको इसमें चीनी डालना है। मतलब चार कटोरी हमने मिल्क पाउडर लिया ना, तो चार कटोरी चीनी और चार कटोरी ही आपको इसमें पानी डालना है। अब देखिए कोई कोई ना चीनी ना गंदी होती है, तो आप बॉईल करेंगे ना ऊपर वो अजीब सा झाग आ जाएगा, तो वो आप निकाल लीजिएगा। ये मैंने थोड़ा चीनी अच्छी क्वालिटी की थी तो इसलिए इसके ऊपर गंदगी नहीं आई है। अब चाशनी कैसे चेक करें, तो सिंपल प्रोसेस है। जब ये घुल जाए, दो मिनट तीन मिनट पक जाए, तो आप ये स्पून लीजिएगा और 10 से 20 सेकंड तक बाहर रखिएगा, उसके बाद हाथों पे ऐसे लगाइएगा। चिपचिपाहट आपके उंगलियों में महसूस होनी चाहिए। चाशनी बनके तैयार है। लेकिन रुक जाइए, चाशनी पूरी तरह नहीं बनी है, आगे बहुत सारी चीज़ें हैं। फिलहाल तो हमने चाशनी बना ली है। ये भी हमारा थोड़ा सा ठंडा हो गया। याद रखिएगा पूरा ठंडा नहीं होना चाहिए, थोड़ा सा ठंडा हो जाना चाहिए, थोड़ा वार्म रहना चाहिए। अब ये मैंने एक कटोरी भर के, जिससे हमने मिल्क पाउडर लिया है ना, उसी इससे भर के मैंने मैदा लिया है एक कटोरी, उसमें का आधी क्वांटिटी में मैंने आधी कटोरी मैदा इसमें ऐड कर दिया है। एक कटोरी इसमें पनीर डाल दिया है घिस के, ग्राम में देखेंगे सौ ग्राम है। पनीर क्यों डाल रहे हैं? देखिए पनीर डालना जरूरी है, उसी से ना वो बहुत सॉफ्ट gulab जामुन वाला फ्लेवर आएगा, अंदर से जो हार्ड बन जाते हैं ना वो नहीं बनेगा। बेकिंग सोडा आपके सामने देखा मैंने चौथाई चम्मच डाल दिया है। हाथों को हल्के हाथ से इसे चारों तरफ मिलाना है। देखिए अगर आप ये सारी चीज़ें फॉलो करेंगे आपका बाल बांका नहीं होगा, गजब हो जाएंगे। अब ये देख रहे हैं मैं दूध डाल रहा हूँ। अब वो क्यों डाल रहा हूँ? क्योंकि मुझे लग रहा है कि ये ज़्यादा ड्राई हो चुकी है, तो आप दो दो चम्मच करके इसमें दूध डालिएगा। याद रखिएगा मैदा मैंने एक कटोरी ली थी, लेकिन डाला मैंने सिर्फ आधी कटोरी ही है। अब ये एक स्मूथ सा, मतलब डो जैसा होता है ना, हम लोग डो तैयार करते हैं, एक स्मूथ सा डो तैयार हो जाना चाहिए। आप दो दो चम्मच करके इसमें दूध ऐड कर सकते हैं अगर आपको लगे कि नहीं हमारा डो ज़्यादा टाइट हो गया, सख्त हो गया है। अब आप देख रहे हैं कि मैं क्या कर रहा हूँ, ठीक है। ये करना बहुत ज़रूरी है, अगर आपको सॉफ्ट स्पॉन्ची gulab जामुन चाहिए तो ये करना बहुत ज़रूरी है। एकदम मतलब मुलायम डो तैयार हो जाएगा, एकदम मतलब जैसे रुई के जैसा डो तैयार हो जाएगा। ये देखो हो रहा है, देख मेरे हाथों में भी नहीं चिपक रहा है, ठीक है। ऐसा डो होना चाहिए, ठीक है। अब हाथों में घी लगा लीजिएगा थोड़ा। अब मैं थोड़े बड़े साइज़ के gulab जामुन, छोटे-छोटे ना मुझे पसंद नहीं आते, तो आप पे डिपेंड करता है कि आप किस साइज़ के gulab जामुन बनाते हैं। तो जितनी आप ये गोला बनाएंगे ना उससे डबल gulab जामुन बनेगा। तो आप एक एक करके ये गोले बना लीजिएगा। अब एक काम की बात बताता हूँ, अगर इस गोले पे क्रैक आ रहा है, अच्छे से नहीं, चिकना नहीं बन रहा है, तो आपका डो सख्त है, ठीक है। उसमें दो चम्मच दूध डाल के फिर से मसलिएगा।
क्रैक नहीं होना चाहिए, ठीक है। चलिए मैंने क्रैक के लिए भी बता दिया कि आपका डो नरम होना चाहिए। अब आते हैं फ्लेम पे, ऑयल पे आते हैं। तो अब मैंने एक छोटी सी लोई ली है। ऑयल इतना गर्म है कि आपकी उंगलियां उसमें डूब जाएंगी तो भी आपको कुछ नहीं होगा, इतनी ऑयल गर्म है। एक छोटी सी लोई मैंने डाल दी है। ये करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि इसी से पता चल जाएगा आगे हमें क्या करना है। तो आप देख सकते हैं ये फटा नहीं है, कुछ नहीं है। ये थोड़ा सा जो क्रैक है मैंने रफली बनाया था, इसकी वजह से है, वरना हमारा gulab jamun परफेक्ट बना है। इसे चाशनी में भी डाल के देख सकते हैं। अब चाशनी पे आते हैं। अगर चाशनी में डालने के बाद आपका gulab jamun फट गया, पिचक गया, इसका मतलब आपकी चाशनी ठीक है। उसमें आप थोड़ा सा पानी ऐड करें और थोड़ा सा गरम कर लें उसे, ठीक है। गरम बहुत ज़्यादा नहीं होना चाहिए और एकदम ठंडा नहीं होना चाहिए, थोड़ा सा वार्म होनी चाहिए आपकी चाशनी। gulab jamun आपके सामने छोटे साइज़ का है लेकिन बन चुका है। अब बाकी के बड़े-बड़े जो हमने gulab jamun बनाए थे वो हम इसमें एक-एक करके ऐड कर देंगे। उम्मीद करता हूँ वीडियो आप लोगों को अच्छी लग रही होगी, तो अभी से लाइक और शेयर कर दीजिएगा। तो अब क्या करना है, अब आपको ऑयल को हिलाना है। ये देखिए मैं ऑयल को क्रश कर रहा हूँ ना, फ्लेम लो ही है, हाँ फ्लेम हाई बिल्कुल नहीं करिएगा, फ्लेम लो ही है। ये देखिए, हाँ ये देखिए ऑयल को मैं ऐसे मूव कर रहा हूँ और इसके ऊपर से gulab jamun के ऊपर से ऐसे ऐसे आपको गोल गोल घुमाना है ताकि ये मूव होता रहे और इक्वली इसके ऊपर कलर आए। किसी किसी की प्रॉब्लम होती है कि एक तरफ रेड हो जाता है, एक तरफ वाइट ही होता है, मतलब gulab jamun गुलाबी हो जाता है, एक तरफ वाइट रहता है। तो आप इसके ऊपर देखिए ऐसे ऐसे हिलाएंगे ना तो यह देखिए कितने फूल गए हैं, एकदम गबुआ गए हैं, एकदम घचड़ गए हैं, एकदम मतलब पेट में जाने के लिए तैयार है। तो ये सारी जो मैंने टिप्स और ट्रिक्स आपको बताया, आप फॉलो कीजिएगा और आपके सामने ये रिजल्ट है सिर्फ milk powder से, और कम से कम पाँच से छः किलो बने हैं। और ये मैंने आपके सामने ये सारे इसमें डाल दिए हैं, आप देख सकते हैं ना कोई फटा है ना कोई मतलब कुछ भी नहीं हुआ है। अब फिर से मैं एक काम की बात बता देता हूँ कि अगर आपका, अ, ऑयल में फट रहा है, ऑयल में अगर आपका gulab jamun फट रहा है, फिर भी आपका डो है ना, डो में आप एक चम्मच दो चम्मच मैदा डालिए, उसे अच्छी तरह से मैश कीजिएगा, फिर वो फटना बंद हो जाएगा ऑयल में। और चाशनी का तो मैंने बता ही दिया है कि अगर पिचक जाता है तो चाशनी को थोड़ी पतली करके गर्म कर लेनी है। और रिज़ल्ट आपके सामने है, आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा। त्योहारों का सीजन आ गया है, बिल्कुल भी मिठाई बनाने से हिचकिचाइए मत, पर थोड़ी सी सतर्कता बत-, अ, बरतनी होती है, अ, बाकी रेसिपी के मुकाबले, तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा और सपोर्ट ज़रूर कीजिए मुझे। नया चैनल है मेरा। Thank you so much.